भाई जब से पूरे इंडिया में हंगामा मचा है वीएफएक्स उसके सीजीआई वगैरह, ra one के सीजीआई को लेकर सारे मीम पेजेस सब जगह पे फिल्म, इवन मैं ये बोलूँगा कि इतना ही मतलब इतना ही इम्प्लीमेंट करना है प्यार, तो उसके आईएमडीबी में वो जो 4.8 लगा हुआ ना, वो 4.8 को एटलीस्ट 6.8 लेकर जाओ, क्योंकि वो बहुत शर्मनाक चीज़ है। वो उसको तुम लोग उसको इम्प्लीमेंट करके ऊपर लेकर जाओ, सारे जगह से सब जगह पे यही शेयर मारो। खाली तारीफ़ करने से तारीफ़ करके फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो फिल्म जा चुकी है और फिल्म बहुत पुरानी भी हो चुकी है, अपने टाइम पे उसको जो मिलना चाहिए तो वो मिला नहीं, लेकिन ये मिल सकता है एटलीस्ट वो 4.8 6.8 तो उसको बनाया जा सकता है। तो अभी क्या हंगामा चल रहा है भाई, सब जगह पे एक रूमर्स है, रूमर्स ब्रेक करना और जो फैक्ट के हिसाब से मेरे को एनालाइज, जो मैं एनालाइज करता हूँ उसके हिसाब से बोलने का काम है। तो सब जगह पे एक हंगामा चल रहा है। शॉर्ट एंड सिंपल वीडियो बनाऊंगा, सीधा बोलूँगा कि पठान की टीजर टीजर के बाद, ट्रेलर के बाद, ये इन दोनों के बीच में ra one 2 अनाउंस होने वाली है। तो भाई ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है, लिटरली मैं बोल रहा हूँ ऐसा कुछ भी नहीं। ra one 2 अनाउंस करना ही एक बहुत बड़ा इवेंट है। वो 10 पठान फिल्म को एक साथ मिला लो ना, तो उसमें जो हाइप बनता है वो हाइप सिर्फ उसके अनाउंसमेंट का इवेंट का है। वो उतनी बड़ी फिल्म है, उतनी भारी भरकम फिल्म है, पूरी मतलब बॉलीवुड की सबसे पॉपुलर फिल्म, सबसे पॉपुलर फिल्म अगर बोल दो तो एक नंबर या दो नंबर में तो उसका नाम है, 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 है। पॉपुलर इन द सेंस जिसको तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम सारी ऑडियंस पूरी इंडिया जानती है उस फिल्म को। मैं हिंदी फिल्म की बात कर रहा हूँ। तो उस फिल्म को अनाउंस करना वो खुद में एक इवेंट है। वो एक इवेंट ऐसा है कि वो इवेंट में 50-60 मिलियन व्यूज उसमें आ जाएंगे। वो एक इवेंट तैयार कर दो फिल्म को अनाउंस करने के लिए, ra one 2 अनाउंस करने के लिए। तो एक तो चीज़ ये, दूसरी चीज़ बनाता हूँ, बताता हूँ मैं। पठान आई नहीं है, जवान आई नहीं है, डंकी आई नहीं है, उससे पहले की ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ख़राब चल रही है। अभी ये कमबैक का टाइम है, कमबैक होगा जवान, पठान, डंकी। मैंने पहले भी बोला कि 3 में से 2 फिल्म भी सुपर हिट ब्लॉकबस्टर हो गई ना भाई, तब हो सकता है। ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, मैं ये वीडियो में ये नहीं बोल रहा होगा ही नहीं, ये सब इम्पॉसिबल, ऐसा होगा ही नहीं, हो सकता है, बिकॉज ये पीरियड ये 2023 में ही हो सकता है या 24 में ही हो सकता है, बिकॉज यही टाइम है, क्योंकि वो फिल्म को उतनी high C G I V F X है उसमें, उस फिल्म को बनने के लिए 2 साल लगे, 2 से 2.5 साल तो मिनिमम पकड़ के चलो उस फिल्म को बनने के लिए लगे। उस टाइम भाई बंदे का लुक भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मानो या ना मानो, fact is fact. Age 57 already होने वाला है, सो दिस इज मतलब ये रियलिटी है भाई। और वो बंदा इतना डिटेलिंग में जाता है, he is not like other superstars. So मैं समझता हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है, अनाउंसमेंट होगा, जल्दी होगा और हंगामा के साथ होगा।